अगर आप अपने डॉक्यूमेंट्स को किसी ऐसी जगह पर रखना चाहते हैं जहां से आप पूरी दुनिया में कहीं से भी उनको एक्सेस कर पाएं, डाउनलोड कर पाएं, यूज कर पाएं, तो इसके लिए काफी सारे क्लाउड एप्लीकेशंस अवेलेबल हैं, जैसे कि गूगल ड्राइव, इसमें पंद्रह जी बी बिल्कुल फ्री दिया जाता है। ड्रॉप बॉक्स, इसमें टू जी बी बिल्कुल फ्री दिया जाता है। लेकिन एक और एप्लीकेशन है जिसमें आपको पचास जी बी से लेकर सौ जी बी तक बिल्कुल फ्री दिया जाता है और ये बिल्कुल सेफ एंड सिक्योर है और इसका नाम है mega. Mega की सर्विस को मैं दो हज़ार चौदह से यूज कर रहा हूं। सो आज की इस video में मैं आपको दिखाने वाला हूं कि आप mega एप्लीकेशन को कैसे यूज कर सकते हैं और कैसे आप इसमें अपने डॉक्यूमेंट्स को रख सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। प्ले स्टोर से आपको mega एप्लीकेशन डाउनलोड कर लेना है। इसका लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी मिल जाएगा। ओपन करने पर कुछ इस तरह का यूजर इंटरफेस आपको देखने को मिलेगा। आप यहाँ क्रिएट अकाउंट पर क्लिक करके पहले एक अकाउंट क्रिएट करेंगे। यहाँ पर आप अपना फर्स्ट नेम डालेंगे, लास्ट नेम डालेंगे, एक ईमेल आईडी डालेंगे। यहाँ पर आप एक पासवर्ड चूज करेंगे और यहाँ पर पासवर्ड को कंफर्म करेंगे। इसके बाद आप यहाँ टर्म्स को एक्सेप्ट करेंगे और यहाँ पर आप टिक करेंगे। इसके बाद आप क्रिएट अकाउंट पर क्लिक करेंगे। इसके बाद आपकी ईमेल आईडी पर एक कंफर्मेशन ईमेल सेंड किया जाएगा। इस ईमेल में आपको वेरीफाई my email का एक बटन मिलेगा, आप इस पर क्लिक करेंगे। इसके बाद यहाँ पर आप अपनी ईमेल आईडी और पासवर्ड डालकर लॉगिन करेंगे। आपके सामने ये पेज आ जाएगा। यहाँ पर देखिए फ्री लाइट प्रो काफी सारे प्लान्स हैं। फ्री में भी यहाँ पर आपको फिफ्टी जी बी स्टोरेज दिया जाता है, तो यहाँ पर हम फ्री वाला चूज करेंगे और इसके बाद यहाँ पर स्किप कर देंगे। mega यहाँ पर सेटअप करना होगा, जिसके लिए सेटअप mega पर क्लिक करेंगे और यहाँ से इसको एक्सेस दे देंगे। यहाँ पर कैमरा अपलोड है, अगर आप चाहते हैं कि कैमरा से आप जो भी वीडियोस रिकॉर्ड करें वो ऑटोमेटिकली यहाँ पर अपलोड हो जाए तो आप इसको इनेबल करेंगे, वरना आप इसको स्किप कर देंगे। आपका mega अकाउंट यहाँ पर सक्सेसफुली क्रिएट हो चुका है। इसके बाद यहाँ थ्री लाइन पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि मुझे सिक्सटी फाइव जी बी दिया गया है बिल्कुल फ्री में, और साथ ही यहाँ पर one point four three M B use हो चुका है। यहाँ my account पर क्लिक करेंगे तो आपको अपने अकाउंट की सेटिंग्स मिल जाएंगी, जैसे कि सिक्सटी फाइव जी बी बिल्कुल फ्री है, लेकिन बाद में कभी भी आप इसको बढ़ाना चाहें तो आप अपग्रेड कर सकते हैं। यहाँ आप एक फोन नंबर ऐड कर सकते हैं सिक्योरिटी के लिए। यहाँ बैकअप रिकवरी की पर क्लिक करके आप इसकी रिकवरी की का एक बैकअप ले सकते हैं, जिसको आप यहाँ प्रिंट भी कर सकते हैं और कॉपी कर सकते हैं, या फिर आप यहाँ सेव कर सकते हैं। यहाँ सेव पर क्लिक करेंगे, सेव हो जाएगी। कभी भी अगर आप पासवर्ड भूल जाते हैं तो आप इसी रिकवरी की से यहाँ पर पासवर्ड को रिकवर कर सकते हैं। राइट साइड में यहाँ थ्री डॉट पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर भी आपको एक मेन्यू मिल जाएगा। यहाँ अपलोड पर क्लिक करके आप कोई भी फाइल अपलोड कर सकते हैं। टेक पिक्चर पर क्लिक करके यहाँ पर आप एक पिक्चर क्लिक कर सकते हैं। क्रिएट न्यू फोल्डर पर क्लिक करके आप यहाँ पर एक फोल्डर बना सकते हैं, जैसे कि यहाँ पर मैं इसका नाम दे देता हूँ मार्कशीट्स। क्रिएट पर क्लिक करेंगे, फोल्डर यहाँ पर क्रिएट हो जाएगा। इस तरह से यहाँ पर आप अपने डॉक्यूमेंट्स के हिसाब से अलग अलग फोल्डर्स बना सकते हैं। किसी भी फाइल पर आप यहाँ थ्री डॉट पर क्लिक करेंगे तो यहाँ से आप उसकी इन्फो देख सकते हैं, उसको अपने डिवाइस में आप सेव कर सकते हैं ऑफलाइन के लिए आप यहाँ पर सेव कर सकते हैं कि अगर आपके मोबाइल फोन में इंटरनेट नहीं होगा तब भी आप mega एप्लीकेशन में लॉगिन करके उसको देख सकते हैं। गेट लिंक पर क्लिक करके यहाँ से आप एक लिंक ले सकते हैं जो आप किसी के साथ भी शेयर कर सकते हैं। रीनेम पर क्लिक करके आप फाइल को रीनेम कर सकते हैं। मूव पर क्लिक करके आप इसे किसी दूसरे फोल्डर में मूव कर सकते हैं। ओपन पर क्लिक करके आप इसको ओपन कर सकते हैं और यहाँ मूव टू रबिश बिन पर क्लिक करके आप इसको डिलीट कर सकते हैं। जो भी फाइल आप डिलीट करते हैं यहाँ आप थ्री डॉट पर क्लिक करेंगे, नीचे आपको रबिश बिन का एक ऑप्शन मिल जाएगा, यहाँ पर वो आपको शो हो जाएगी। अगर आप उसको परमानेंट डिलीट करना चाहते हैं तो थ्री डॉट पर क्लिक करेंगे और यहाँ आप रिमूव पर क्लिक कर देंगे, ये फाइल परमानेंटली डिलीट हो जाएगी। नीचे यहाँ पर भी कुछ ऑप्शंस दिए गए हैं, जैसे कि ये क्लाउड है, यहाँ पर आप अपनी ड्राइव में जितने भी फोल्डर्स फाइल हैं सब देख सकते हैं। यहाँ कैमरा पर क्लिक करेंगे तो यहाँ से आप इसको अगर ऑन कर देंगे तो अपने कैमरा से आप जो भी फोटो वीडियो क्लिक करेंगे वो सब यहाँ पर अपलोड हो जाएंगी। यहाँ चैट आइकन पर क्लिक करेंगे तो यहाँ से आप किसी के साथ भी चैट कर सकते हैं, यहाँ से आप इन्वाइट करेंगे और कॉन्टेक्ट के साथ यहाँ चैटिंग कर सकते हैं। अगर आपके साथ कोई भी पर्सन कोई फोल्डर शेयर करता है या आप किसी के साथ भी कोई फोल्डर शेयर करते हैं तो आप यहाँ क्लिक करके देख सकते हैं। इनकमिंग पर आप वो फोल्डर्स देख सकते हैं जो आपके साथ शेयर किए गए हैं और आउटगोइंग पर क्लिक करके आप वो फोल्डर्स देख सकते हैं जो आपने दूसरे लोगों के साथ शेयर किए हैं। यहाँ डाउनलोड बटन पर क्लिक करके आप देख सकते हैं आपने कौन कौन सी फाइल्स को यहाँ ऑफलाइन के लिए सेव किया हुआ है और आप ऑफलाइन में यहाँ पर उनको यूज कर सकते हैं। डॉक्यूमेंट अपलोड करने के लिए आप बस यहाँ प्लस आइकन पर क्लिक करेंगे। आप कहाँ से अपलोड करना चाहते हैं, डिवाइस से अपलोड करने के लिए आप फ्रॉम डिवाइस पर क्लिक करेंगे। आपके डिवाइस में जितने भी डॉक्यूमेंट्स हैं सबकी लिस्ट यहाँ पर आ जाएगी, या फिर आप यहाँ थ्री लाइन पर क्लिक करके डायरेक्ट अपने फोन को एक्सेस कर सकते हैं। आप कहीं भी फोटो में, फाइल मैनेजर में, कॉन्टैक्ट्स में, डाउनलोड में, ऑडियो वीडियो में, जहां पर भी फाइल्स रखी हुई है आप उन पर जाएंगे और डायरेक्ट आप उनको यहाँ पर सिलेक्ट करेंगे तो वो यहाँ पर अपलोड होना स्टार्ट हो जाएगी, जो कि आप ऊपर यहाँ देख सकते हैं। जैसे कि ये फाइल यहाँ पर अपलोड हो चुकी है। अब अगर ये आपके मोबाइल फोन से डिलीट भी हो जाए तब भी आप इसको यहाँ पर एक्सेस कर सकते हैं और यहीं से आप इसको अपने मोबाइल फोन में डाउनलोड कर सकते हैं सेव टू डिवाइस पर क्लिक करके। इसी तरीके से प्लस आइकन पर क्लिक करेंगे तो टेक पिक्चर का आपको एक ऑप्शन मिल जाएगा। इस पर आप क्लिक करेंगे तो यहाँ से डायरेक्ट आप कोई फोटो क्लिक कर सकते हैं, जिसके लिए आप यहाँ से फोटो क्लिक करेंगे और यहाँ ओके करेंगे तो ये फाइल डायरेक्ट आपके mega में यहाँ पर सेव हो जाएगी और फिर दुनिया में आप कहीं से भी इसको एक्सेस कर सकते हैं। अगर आप किसी फोल्डर में फाइल को अपलोड करना चाहते हैं तो आप उस फोल्डर को ओपन कर लेंगे, प्लस आइकन पर क्लिक करेंगे और यहां से आप जो भी फाइल अपलोड करेंगे वो इसी फोल्डर में आएगी। जैसे कि यहाँ पर मैंने एक फोटो क्लिक किया और ओके कर दिया तो अब ये इसी फोल्डर में अपलोड हो जाएगी। यहाँ थ्री लाइन पर आप क्लिक करेंगे तो आपको सेटिंग्स का एक ऑप्शन मिल जाएगा। आप इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ से आप पिन लॉक को ऑन कर सकते हैं। यहाँ से आप चूज करेंगे फोर डिजिट, सिक्स डिजिट्स या फिर अल्फा न्यूमेरिक पिन, जैसे कि यहाँ पर सिक्स पिन हम चूज कर लेते हैं। अब यहाँ पर आप कोई भी पिन सेट कर सकते हैं, जैसे कि one two three four five six यहाँ पर मैं सेट कर देता हूँ। दोबारा से यहाँ पर टाइप करेंगे तो यहाँ पर पिन सेट हो जाएगा। नेक्स्ट टाइम जब भी आप मेगा एप्लीकेशन को ओपन करेंगे तो ये पिन डालना पड़ेगा, वरना ये ओपन नहीं होगा। मेगा एप्लीकेशन में एक बार डॉक्यूमेंट्स रखने के बाद अगर वो डॉक्यूमेंट्स आपके मोबाइल फोन से डिलीट भी हो जाते हैं तब भी आप उनको मेगा एप्लीकेशन से दोबारा डाउनलोड कर सकते हैं। और आप कहीं भी कंप्यूटर पर mega dot nz type करके इसमें लॉगिन करके अपने डॉक्यूमेंट्स को एक्सेस कर सकते हैं, या फिर आप इसका एप्लीकेशन किसी भी मोबाइल में डाउनलोड करके लॉगिन करके अपने डॉक्यूमेंट्स को एक्सेस कर सकते हैं। सो I hope कि वीडियो आपको काफी पसंद आया होगा। अगर आपको वीडियो पसंद आया है तो लाइक करिए, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करिए और अगर आपके मन में कोई कंफ्यूजन है तो आप नीचे कमेंट करके पूछ सकते हैं।